तो वेल्कम बैक डीसे इटी देखिए एक केसे स्टडी लेकर आया हूं डेल का 35 का बोर्ड है जो पावर और नहीं हो पा रहा है एंपियर देख सकते हैं 0.106 के आसपास एंपियर ले रहे हैं वह भी बिना पावर बटन प्रेस किये हो तो इस कंडिशन में क्या होता है कि इसमें लगभग 35 तो बनी रहा होगा यहां पर सेकेंडरी का प्रॉब्लम है तो आईए मैं चेक करवाता हूं आपको देखिई यह 3-5 का सेकेंडरी मोस्टा है मोस्ट बोलिया रहा है जोभी बोल सकते हैं देकिन एकिन अक्षली मोस्टा होता यह बोल सकते को तो यहां पर तो देखिए थयोangenaur का है है तो 5V present है 5V present है always है always to vs आना चाहिए जो की power button press करने से पहले ही आ रहा है देख सकते है जो की नहीं आना चाहिए और 3.3V है always आ रहा है और 3.3V vs भी आ रहा है भीना power button दबाए हुए obviously ampere 106 के आसपास जाना चाहिए आपका प्यूकि इस condition में IO को पता चल रहा है कि tigger हो चुका है तो चली इसका gate का voltage देखते है देखिए gate का voltage भी 19 यह भी 19 तो gate का voltage अभी low होना चाहिए जब तक हम power button ना दबाए जैसी power button दबाएंगे तो gate पे 19 volt आएगा और तब जाके यह 5 volt to vs 5 volt ट्रांसफर करेगा अभी मेरे case में इस side voltage तो होना चाहिए always होना चाहिए लेकिन यह नहीं होना चाहिए जब तक मैं power button laptop का प्रेस ना करूँ तो इसके जिम्मेदार कौन हो सकता है इसके जिम्मेदार हो सकता है या तो फिर इसके gate पे जो यह voltage बना रहा है 19 volt तो यहां देखे यह ट्रैक यहां से यहां आया है यहां के बाद इस मॉस्पेट में चला गया है डूल मॉस्पेट है यह तो में भी हो सकता है यह खराब हो जिसके कारण इन दोनों का register short circuit हो गया हो सुरी मॉस्पेट जो है इसके voltage को ग्राउंड नहीं कर पा रहा हो अभी तो अभी हम एक बार के लिए क्या करेंगे इसको चेंज करके देखेंगे तो बोर्ट करता हूं में बंद और एक परिसाइसी को चेंज करके देखेंगे कर देखेंगे तो चलिए आइसी हम लोग ने निकाल लिया हुआ है इसको रखते हैं एक मेरे पास दूसरी आइसी यहां पर अभी हम इसको लगाएंगे इसको कर देते हैं side अभी हम इसको लगाएंगे तो चलिए मेरा तो यहां पर भी लाइट चला गया है तो मैं काम करूँगा इसको मैं अपने iron को on करता हूं और iron से लगाँगा क्योंके SMD तो अभी चल नहीं सकता है तो थोड़ा सा वेट कीजिए जब तक मेरा iron गरम ना हो जाए मैं iron से लगा के दिखा देता हूं आपको बहुत ही प्रोपर तरीके से थोड़ा सा भी गरम होने में टाइम लगे गाइसको तक बने रही है हमारे वीडियो पे और वीडियो अच्छा लगे तो ज्यादा से ज्यादा से शेयर करने की कोशिश करें ताकि दूसरे भाई को भी समझ में आई यह चीज तो चलिए लाइब तो चलिए अभी यह लग चुका है इसको एक बार वैरिफाई कर लेते हैं यह फाइनली लग चुका है और इसको रखते हैं यहां पर तो इसको क्लीन कर लिजेगा क्लीन करना बहुत जूरूरी है आप पर अपने आई पी या जो भी हो जिससे भी क्लीन करते हैं उसे क्लीन कर लिजेगा और इस आई सी को हटा देते हैं राना तो सौट हो जागा दुबारा से चली एक बार डिसी कॉन करते हैं देखते हैं क्या च्ट्रस है तो यहां पर दिख रहा होगा आपको त्यम्पेर लेवल ठीक ठाक हो चुका है और चली आईए एक बार चेक कर लेते हैं क्या वल्टिजेज जो रॉंग बन रहे थे वह भी बन रहे हैं या मतलब नहीं बन रहा है 3 वल्ट रहे त्यां दहाइं दें दुब यो होचुका मतलब है इसका भी घेटकब कज़त अधार लो हो चुका मतलब होमा रहे है तो 100 परस्किंट हमारा इसी खड़霍 था तो अभी क्या करेंगे बोड को अन करके देख लेते हैं बार के लिए यह पावर बटन है मेरा विए प्रेस किया बोड अन हुआ और इसबार फिर से बंद करके अन कर लेते हैं तो देखिए बोड प्रॉपर होना हो चुका है डीजी का एंपियर 600 500 का सपास और डिस्प्ले भी आ चुका है मेरा अब दुबारा से देखते हैं क्या अभी का स्टेटस क्या है देखिए वोल्टेज हाई हो चुका है जहर सी बात है पावर बटन के बाद यह वोल्टेज हाई होना चाहिए है और हाई होते ही यहां पर थ्री वोल्ट जो है वी एस या थ्री वोल्ट वी एस आ जाना चाहिए तो यह भी यह प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुकी है वीडियो अच्छा लगे तो ज्यादस जाए सेयर करने के उसिस करें ताकि हमारा मोटिवेशनल बना र वीडियो आपको देता रहूं प्रोवाइड करता रहूं तो आज के लिए इतना ही थैंक यू